दोस्तों, जहां एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने जा रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ अमेरिका ने भारत को बड़े-बड़े डिस्काउंट वाले डिफेंस ऑफर देने शुरू कर दिए हैं। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि जो हमारी करंट गवर्नमेंट है या फिर आने वाली गवर्नमेंट है, ये डिफेंस पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करेगी, क्योंकि हमारी सिक्योरिटी सबसे पहले बढ़ानी ज़रूरी है और अमेरिका नहीं चाहता कि हम कोई भी छोटा बड़ा कॉन्ट्रैक्ट उसके हाथ से छीन करके किसी और देश के हाथ में थमा दें। इसीलिए अमेरिका अब अपना सबसे बड़ा डिस्काउंट भारत के सामने रख चुका है। जांच की बड़ी खबर यह है कि सिर्फ अमेरिका नहीं बल्कि दुनिया का सबसे महंगा फाइटर जेट, जिसे हम एफ-35 के नाम से जानते हैं, अमेरिका भारत को सबसे कम प्राइस पर ऑफर कर चुका है। और हैरानी की बात यह है कि एक तरफ एफ-35 का डिस्काउंट ऑफर आ चुका है, वहीं दूसरी तरफ फ्रांस ने भारत को इंजन टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने का वादा कर दिया है और यहाँ पर एक दो परसेंट नहीं बल्कि हंड्रेड परसेंट टेक्नोलॉजी भारत को ट्रांसफर की जाएगी। लेकिन ऐसे में डिसीजन भारत को लेना है कि हम इंजन टेक्नोलॉजी को लेकर के खुद के फाइटर जेट तैयार करें या फिर अमेरिका के डिस्काउंटेड प्राइस पर एफ-35 खरीदना शुरू करें। आपके हिसाब से भारत को क्या फैसला लेना चाहिए, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। हम बात करते हैं इस प्रोजेक्ट की कुछ खास डिटेल्स के बारे में, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि भारत की इस बढ़ती तरक्की को देख करके यदि आप खुश हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, यदि करंट स्टेटस की बात की जाए तो भारतीय सेना हमेशा से ही डिमांड करती आई है कि हमें नेक्स्ट जनरेशन के फाइटर जेट जल्द से जल्द मिल जाए ताकि हम बॉर्डर को और ज्यादा मजबूत कर सकें। अभी भारत में मिग 21, सुखोई 30 एम के आई जैसे विमानों का इस्तेमाल भारत के अंदर किया जाता है, लेकिन अब तस्वीर पूरी तरीके से बदल चुकी है, जहां पर अमेरिका अपना एफ-35 भारत को सबसे डिस्काउंटेड प्राइस पर ऑफर कर रहा है। इसी के साथ सिर्फ अमेरिका ये फाइटर जेट्स भारत को नहीं बेचने वाला है, बल्कि मिलकर के भारत के अंदर भी तैयार किए जाने के प्रोसेस को शुरू किया जाएगा। यानी कि जैसा कि आप जानते होंगे कि अमेरिका की तरफ से तैयार किया गया ये फाइटर जेट अमेरिका अकेले नहीं तैयार करता, बल्कि कई सारे सहयोगी देशों के साथ मिलकर के इसे तैयार किया गया है, सो दैट फ्यूचर में अमेरिका को इसके पार्ट्स और कंपोनेंट्स की सप्लाई में किसी भी प्रकार की दिक्कत देखने को ना मिले। इसमें कई देश शामिल हैं जो अलग-अलग प्रकार के कंपोनेंट्स बना करके सीधे अमेरिका को एक्सपोर्ट करते हैं, जिसके बाद अमेरिका के अंदर फाइनल एफ-35 को असेंबल किया जाता है। तो भारत ने भी एक छोटी सी डिमांड रखी है कि हमें भी उन देशों का मेंबर बना दिया जाए जिसके तहत हम एफ-35 के कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स को देश के अंदर तैयार कर सकें, और अमेरिका लगभग इस बात पर भी राजी होने वाला है। वहीं एफ-35 की कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स की बात की जाए तो ये आधुनिक स्टेल्थ तकनीक वाला फाइटर जेट है जिसे किसी भी प्रकार का रडार आसानी से नहीं पकड़ सकता। एफ-35 हवा से हवा में मार करने वाली आधुनिक मिसाइल अपने साथ ले जा सकता है और आसमान से ही जमीन पर भी कई प्रकार के सटीक निशाने लगा सकता है। एफ-35 की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसे किसी भी प्रकार के एयरक्राफ्ट कैरियर पर ले जाया जा सकता है, क्योंकि ये छोटे से रनवे से भी उड़ान भर सकता है और इसीलिए एयरक्राफ्ट के लिए सबसे पहली पसंद एफ-35 को माना जाता है। अब भारत के सामने दो चैलेंजेस आ चुके हैं, जहां पर अमेरिका एफ-35 की कुछ टेक्नोलॉजी के साथ साथ एफ-35 को डिस्काउंट पर दे रहा है और पुश कर रहा है कि भारत एफ-35 खरीदे। वहीं फ्रांस भारत को 100% इंजन टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने के लिए राजी हो चुका है। क्या कुछ कहना है इस पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। भारत के ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वंदे मातरम, भारत माता की जय।